दोस्तों आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं भी मैनुअल सेल वाउचर को देख के उसकी एंट्री बिजी अकाउंटिंग software में कैसे करते हैं, यानी कि मैनुअल सेल इनवॉइस को हम कंप्यूटराइज्ड सेल इनवॉइस में किस प्रकार कन्वर्ट करेंगे। और जब हम बिजी अकाउंटिंग software में किसी मैनुअल सेल वाउचर की एंट्री अगर हम करते हैं तो उससे पहले हमें कौन कौन सी सेटिंग को अपडेट करना पड़ता है। और जब हम सेल वाउचर की एंट्री करते हैं बिजी अकाउंटिंग software में तो हमें इस सेल टाइप के ऑप्शन में काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। तो इन ऑप्शन में से हमें कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करना है सेल वाउचर की एंट्री करते वक्त। तो दोस्तों कंपनियों में जो सेल वाउचर की एंट्री करी जाती है बिजी अकाउंटिंग software में, वही प्रैक्टिकल तरीका आज आपको मैं इसी वीडियो में बताने वाला हूं। अगर आज की इस वीडियो को आप एंड तक कंप्लीट देख लेते हो तो आपको बिजी अकाउंटिंग software में सेल वाउचर में एंट्री कैसे करी जाती है, आप अलग-अलग व्यू से इसको भी देख सकते हो, तो आपको इन फ्यूचर भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इसलिए वीडियो सारा प्रैक्टिकली है, वीडियो को एंड तक कंप्लीट जरूर देखना। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी कर देना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना, क्योंकि हम इस चैनल पर Tally Prime software और बिजी अकाउंटिंग software की प्रैक्टिकल वीडियो कंटिन्यू अपलोड करते रहते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों ये हमारे पास है एक tax invoice Bhavna trading company के द्वारा इश्यू किया गया है और किसको इश्यू किया गया है, एस एस ट्रेडर्स को। तो अब इसी वाउचर की हमें बिजी अकाउंटिंग software में सेल वाउचर की एंट्री को तैयार करना है। तो बिजी अकाउंटिंग software में सबसे पहले हम इसके डैशबोर्ड पे चलते हैं। तो कंपनी हमारे पास ऑलरेडी क्रिएट है, Bhavna trading company, financial year 2021-22। और अब हमें सेल वाउचर की एंट्री करनी है। तो एंट्री करने के लिए हम सबसे पहले ट्रांजैक्शन मेन्यू पर जाएंगे, इंटरप्रेस करेंगे, सेल को सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद ऐड को, क्योंकि हम नया वाउचर एंट्री कर रहे हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे सीरीज आपको दिखाई देगी। ये जो सीरीज है ये हमारी मेन रहती है वाइट फैल्ट। अगर आपकी अलग-अलग ब्रांच है तो आप इसकी अलग-अलग ब्रांच वाइज या आप अपने बुक्स में अलग-अलग टाइप के सेल इनवॉइस इशू करते हो, रिटेलर को अलग करते हो या फिर होलसेलर पार्टी को अलग करते हो, तो हम यहाँ पर सीरीज भी जनरेट कर सकते हैं। तो वैसे मैंने बाय डिफॉल्ट यहाँ पे मेन सीरीज है, इसको मैंने सेलेक्ट यहाँ पर कर लिया है और उसके बाद में डेट, तो जो डेट हमारे सेल इनवॉइस पे है जो कि 21 जून 2021 है, तो 21/6/2021। और उसके बाद में आप देख रहे हो यहाँ पर जो वाउचर नंबर है ये ऑटोमेटिक लिखा आ रहा है।
अब ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात होती है जब हम किसी मैनुअल सेल इनवॉइस को फर्स्ट टाइम किसी सॉफ्टवेयर में करते हैं, चाहे वो सॉफ्टवेयर कोई भी हो, तो हमें यहाँ पर जो वाउचर नंबर की कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग होती है वो हमें चेंज करनी पड़ती है। कई ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जो जहाँ पे बाय डिफॉल्ट चेंजिंग करी होती है और कईयों में बाय डिफॉल्ट ये ऑटोमेटिक सेट होता है। अब हमें यहाँ पे चाहिए जो वाउचर नंबर है, ये जो वाउचर नंबर है, ये जो हमारा इनवॉइस का जो नंबर होता है, ये हमें यहाँ पर मैनुअल रूप से टाइप करना पड़ेगा। तो अब कैसे करेंगे, अब यहाँ पर आप देख रहे हो, हम अगर बैक स्पेस करें तो बैक स्पेस करने के बाद सीधा हमारा जो कर्सर है वो डेट पर आ रहा है और डेट के बाद सीधा ये डायरेक्ट सेल टाइप पर जा रहा है। तो सबसे पहले हमें इसकी एक सेटिंग करनी पड़ेगी वाउचर कॉन्फ़िगरेशन नंबर की। तो वाउचर कॉन्फ़िगरेशन की सेटिंग के लिए हम जाएंगे एडमिनिस्ट्रेटर और उसके बाद हम सेलेक्ट करेंगे कॉन्फ़िगरेशन को, और कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग के बाद आपको सेलेक्ट जाना है यहाँ पर वाउचर सीरीज कॉन्फ़िगरेशन पर। एंटर प्रेस करेंगे तो इसमें से सारे वाउचर आपके पास यहाँ पर शो हो जाएंगे। अब इसमें से जो भी वाउचर की आप मैनुअली सेटिंग करना चाहो उसको एक एक सेलेक्ट करके कर सकते हो। जैसा कि मैं सेल को सेलेक्ट करूंगा, जैसे सेल को सेलेक्ट करूंगा तो सीरीज पूछेगा, सीरीज मेरी मेन है, और जैसे मेन को सेलेक्ट करूंगा तो आपके सामने ये वाउचर नंबर का जो ये बटन है ये हाईलाइट हो जाएगा। इसको मैं वाउचर नंबर पर सेलेक्ट करता हूँ और उसके बाद में आप यहाँ पर ऑप्शन देखोगे भी जो नंबरिंग टाइप है ये बाय डिफॉल्ट आपके पास ऑटोमेटिक है, तो हमें इसको यहाँ से हटा के करना है मैनुअल। मैनुअल करेंगे। अब उसके बाद आपसे दो ऑप्शन और पूछेगा भी duplicate voucher number, duplicate voucher का नंबर। अगर आपको एक ही इनवॉइस अगर आप जब सेकंड टाइप में पोस्ट करने की कोशिश करो तो आपको वार्निंग मिले, डोंट अलाउ यानी कि जो डुप्लीकेट है वो अलाउ ही ना हो, या फिर नो एक्शन यानी कि कोई एक्शन ना हो, एंट्री हो जाएगी लेकिन कोई एक्शन आपको देखने को नहीं मिलेगा। वार्निंग ओनली में आपको ये बात बोली जाएगी भी आपने इस वाउचर का जो नंबर है, इनवॉइस नंबर, ये ऑलरेडी आपने पोस्ट कर दिया है, क्या आप दोबारा पोस्ट करना चाहते हो, तो आपको केवल वार्निंग मिलेगी। तो आप इसको हमेशा रखना चाहिए डोंट अलाउ भी। और उसके बाद में ऑप्शन आएगा ब्लैंक वाउचर नंबर। अगर आप वाउचर नंबर नहीं पोस्ट करते हो तो आप ब्लैंक रख सकते हो क्या, तो ब्लैंक तो हमें बिल्कुल भी नहीं रखना क्योंकि सेल वाउचर में वाउचर का नंबर होना बहुत ही कंपलसरी है। तो हम इस ऑप्शन को भी करेंगे डोंट अलाउ और इसको कर देंगे ओके। और वापस हम इस कैप से बैक आएंगे, वापस ट्रांजेक्शन पर आएंगे, सेल को आएंगे, एड पर आएंगे, डेट वापस इक्कीस है और एंटर प्रेस करेंगे तो अब आप देख रहे हो हमारा जो कर्सर है वो वाउचर नंबर पर आ गया है। अब इस वाउचर नंबर में हमें हमारा इनवॉइस नंबर पोस्ट करना है, जैसा कि यार है B T C slash zero zero one, तो हम इसको भी यहाँ पर B T C zero zero one और उसके बाद में सेल टाइप ऑप्शन। अब सेल टाइप के ऑप्शन में काफ़ी सारे फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे, एक लोकल का भी होगा और एक आपके सामने यहाँ पर आई जी एस टी का भी आपको देखने को मिलेगा।
अगर आपको लोकल सेलेक्ट करना है तो यहाँ पर आपको एल प्रेस करना होगा। अगर आप आउट ऑफ स्टेट सेल कर रहे हो तो आपको आईजीएसटी सेलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे आपने एल यहाँ पे सेलेक्ट किया तो यहाँ पर सारी लोकल सेल की सीरीज आ गई। अब लोकल में जीएसटी 12% भी है, 18, 28, 5, जीएसटी एग्जाम आइटम वाइज या फिर मल्टी रेट, काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन अब हमें सेलेक्ट कौन सा करना है इस ये डिपेंड करता है हमारे सेल वाउचर पर। सेल वाउचर का मतलब अगर आपके पास जो इनवॉइस है, जो आपने सेल इनवॉइस इशू किया है, उसमें आपका जो प्रोडक्ट है वो मल्टी रेट किया है, उस पर जो टैक्स रेट है वो मल्टी है, यानी कि उसके ऊपर आप देख रहे हो यहाँ पे जीएसटी 18% वाले पे प्रोडक्ट है, जीएसटी 12% के भी प्रोडक्ट है। अब इसमें 5 भी हो सकता है, एग्जाम्प्ट भी हो सकता है, तो कुछ भी हो सकता है। यानी कि अगर दो अलग अलग टैक्स रेट आ गए तो आपको यहाँ पर ये जो ऊपर वाले ऑप्शन है इनमें से आपका कोई भी काम अब रहने वाला नहीं है इन यहाँ तक के, यानी कि अब ये सीरीज आपकी कोई काम की नहीं है। अब बात आती है यहाँ पर इन दो ऑप्शन की, जीएसटी आइटम वाइज या फिर जीएसटी मल्टी रेट। अब आइटम वाइज अगर हम सेलेक्ट करते हैं तो जो टैक्स इंक्लूड अमाउंट है वो हमें फाइनली देनी पड़ेगी, तो इसका टैक्सेबल रेट टैक्स की अमाउंट ऑटोमेटिक बना देगा। अगर हम करते हैं जीएसटी मल्टी रेट इसको, तो मल्टी रेट में क्या होगा, हमें स्टॉक आइटम की वैल्यू वगैरह हमें यहाँ पर देनी होगी और टैक्स जो है वो हमें यहाँ पे इस बिल सन्ड्री में मैनुअल रूप से लगाना पड़ेगा। तो हम दोनों फीचर्स को देखेंगे। तो अब जो हमारी इंडिविजुअली पर्सनली जो रेट है एक एक, वो हमारा अब इसमें कोई रोल नहीं है। तो वापस यहाँ पर एल पे जाएंगे और इसको हम करेंगे यहाँ पर आइटम वाइज और पार्टी। अब पार्टी हमने जो सेल इनवॉइस इशू किया वो एस एस ट्रेडर्स को किया है, हम एस एस ट्रेडर्स को सिलेक्ट कर लेंगे कस्टमर को। अब यहाँ पर मैंने जो लेजर बनाया वो आपको दिखा देता हूँ मैंने किस तरीके से बनाया है। मैं यहीं से मॉडिफाई करता हूँ एल टाइम के साथ। एस एस ट्रेडर्स के नाम को आपको इस तरीके से लेजर क्रिएट करना है। आपका जो कस्टमर है उसका ग्रुप रहता है एस एस एंड डेप्टर्स, और उसके बाद में इसका जो एड्रेस वगैरह है वो आप सारी फिलअप यहाँ पे कर सकते हो। जीएसटी नंबर है उसका, टाइप ऑफ डीलर रजिस्टर्ड है या फिर कंपोजिशन है, या फिर अगर नॉर्मल कस्टमर है तो आप उसको अनरजिस्टर्ड या कर सकते हो। उसके बाद में बाकी इंफॉर्मेशन आप सबमिट कर सकते हो, सेव। तो अब यहीं से आप क्रिएट कर सकते हो, आप मास्टर पे भी जाके पहले से भी क्रिएट करके रख सकते हो। एंटर प्रेस करेंगे तो अभी हमें एक वार्निंग यहाँ पर दे रहा है भी जीएसटी नंबर है जो आपका इनवैलिड है, तो आप इसे पोर्टल पर चेक करना चाहते हो या फिर इसी को आप कंटिन्यू करोगे। हालांकि ये जो जीएसटी नंबर मैंने डाला वो एक डम्मी एंट्री है, इसलिए इनवैलिड बता रहा है। तो मैं इसको कंटिन्यू यस पे क्लिक कर दूंगा और उसके बाद में ऑप्शन आपके पास आएगा यहाँ पर मटेरियल सेंटर का। अब मटेरियल सेंटर का मतलब मेन स्टोर। अब आपके पास मान लीजिए अलग अलग गोडाउन है, अगर आप अपने किसी अलग गोडाउन से अगर आप इस माल को डिस्पैच कर रहे हो तो आपको उस कंडीशन में उस गोडाउन को सेलेक्ट करना पड़ेगा। अब मटेरियल मेन स्टोर का मतलब आपका जो हेड ऑफिस है वही आपका स्टोर है और वही आपका शॉप का एड्रेस है, तो इसलिए आप मैंने मेन स्टोर यहाँ पर बाय डिफॉल्ट ये मेन स्टोर ही रहता है। अगर आप गोडाउन क्रिएट करना चाहो तो हम गोडाउन भी यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। ये किस तरीके से होता है इस पर भी आपको मैं एक स्पेशल वीडियो बना के बताऊंगा भी हम गोडाउन है जो बिजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में किस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं।
मेन स्टोर को सिलेक्ट करेंगे। अगर उसके बाद में इस इनवॉइस से संबंधित अगर आपको कोई नरेशन यहाँ पर देना है तो वो नरेशन हम यहाँ पर लिख सकते हैं, नहीं देना है तो आप इसको इग्नोर भी कर सकते हो। इंटर प्रेस करेंगे, आइटम वाइज पर आएंगे। अब उसके बाद सेल इनवॉइस पे जाएंगे और ये जो स्टॉक आइटम है, ये स्टॉक आइटम भी मैंने बना के रखी हुई है, प्रोसेसर इंटेल कोर I three का। अब ये स्टॉक आइटम कैसे बनेंगे इसको भी आपको मैंने एल्ट एफ मॉडिफाई करके यहाँ पे आपको बता देता हूँ। स्टॉक आइटम का सेल इनवॉइस को देख के हमने बना ली है, वो तो आपको Purchase Invoice जो आपके पास आते हैं, सबसे पहले तो आप Purchase Invoice को देख के स्टॉक आइटम क्रिएट करें। तो मैंने नाम यहाँ पे लिखा हुआ है और उसका ग्रुप मैंने क्रिएट कर दिया। अभी कंप्यूटर पार्ट्स है, जीएसटी 18% का है, यहाँ पर इसकी टैक्स की कैटेगरी दे दी है और एचएसएन कोड भी यहाँ पर दे दी है। और उसके बाद में यहाँ पर इसका एक मैंने सेल का लेजर अलग से क्रिएट किया हुआ है, GST 18% computer part sale का। अगर हम इसका सेल का लेजर नहीं क्रिएट करेंगे तो इसमें जो Busy Software में बाय डिफॉल्ट जो ऑटोमेटिक सेल का लेजर होता है वो जो हमारी सारी सेल है वो उसी एक ही लेजर में चली जाएगी। इसलिए हमें अगर आपके पास मल्टी रेट्स के अगर प्रोडक्ट है तो आपको अलग अलग लेजर क्रिएट कर लेने चाहिए। इसको ओके करेंगे। उसके बाद इसकी क्वांटिटी, अब क्वांटिटी में जो हमने इशू किया वो चार क्वांटिटी है इसकी। जैसे मैंने चार किया तो आप यहाँ पर देख रहे हो ये हमें वार्निंग दे रही भी नेगेटिव स्टॉक, भी आपके पास ये जो स्टॉक है वो नेगेटिव में जा रहा है क्योंकि आपने इसको पहले परचेज नहीं किया या आपने परचेज तो कर रखा है लेकिन ये स्टॉक है जो अब उस परचेज की जितना परचेज किया उससे पहले आप सेल कर चुके हो, इसलिए भी स्टॉक माइनस में जा सकता है। वार्निंग दोनों भी हो सकती है, यानी कि या तो आपने परचेज इनवॉइस की एंट्री अभी नहीं करी है या एंट्री तो कर दी लेकिन जो जितने प्रोडक्ट इस परचेज इनवॉइस में थे वो सारे सेल हो चुके हैं। तो ये वार्निंग हमें मिलती रहती है। अगर आप इस वार्निंग को ऑफ करना चाहो तो हम इसको बंद भी कर सकते हैं, लेकिन ये आपके सेल इनवॉइस में हमेशा इसको एक्टिव रखना ताकि आपको पता चलता रहे कि आपका जो स्टॉक है वो नेगेटिव जा रहा है। तो हम इसको एक बार कंटिन्यू करेंगे सेल इनवॉइस की एंट्री करने के लिए और उसके बाद में इंटर प्रेस करेंगे। जैसे हम इंटर प्रेस करेंगे तो ये विंडो खुलेगी और ये विंडो आपके पास तभी खुलेगी अगर ऊपर आपने लोकल जीएसटी आइटम वाइज अगर आपने सेलेक्ट किया है सेल टाइप में तो। अब इसका मतलब क्या होगा, आप यहाँ पर फाइनली अमाउंट डाल सकते हो। फाइनली मतलब जीएसटी इंक्लूड अमाउंट। अब जैसे हम जीएसटी इंक्लूड अमाउंट मान लीजिए जैसे हमारे पास ये है और इसका जो नेट वैल्यू है वो अब ये जैसे अब ये इसकी जो टोटल आगे वैल्यू हमारे पास है टैक्सेबल वैल्यू। अब आपको नेट वैल्यू देखनी है पर पीस की। अब पर पीस का अगर आप नेट वैल्यू देखोगे तो पैंतीस सौ चालीस रुपये है। अगर आपको इस बात का मैं पता लगाना हो भी ये जो वैल्यू है ये हमारी नेट वैल्यू है, इसमें जीएसटी इंक्लूड है या फिर नहीं है, तो सबसे पहले तो आपको इस ऊपर वाले कॉलम से पता चल जाएगा भी ऊपर जो ये कॉलम आ रहा है ये किसका है। अब आप देख रहे हो टैक्सेबल टोटल का, अगर टैक्सेबल वर्ड कोई लिखा हुआ है तो इसका मतलब उसमें जीएसटी अभी इंक्लूड नहीं है। और यहाँ पर आप देख रहे हो यहाँ पर जो रेट लिखा वो नेट रेट लिखा हुआ है, नेट का मतलब इसमें जीएसटी इंक्लूड है। तो अगर आप इसको अलग अलग तरीके से डिवाइड करना चाहो तो इसका मतलब इसका जो टैक्सेबल रेट बन गया वो तीन हज़ार रुपये बन गया। अगर आप यहाँ पर तीन हज़ार रुपये देते हो यहाँ पर आने के बाद में ये तीन हज़ार रुपये के कॉस्ट अगर आप यहाँ डालते हो, इंटर प्रेस करोगे तो अभी आप देख रहे हो इसकी जो फाइनल अमाउंट है वो चौदह हज़ार एक सौ साठ रुपये बन जाएगी विद जीएसटी। तो टैक्सेबल वैल्यू होगी बारह हज़ार रुपये और एक हज़ार अस्सी रुपये सी जी एस टी टैक्स और एक हज़ार अस्सी रुपये S G T tax, tax मिला के ये फाइनल अमाउंट चौदह हज़ार एक सौ साठ। अगर आप पहले ही यहाँ पे चौदह हज़ार एक सौ साठ की वैल्यू डालोगे तो ये जो फिगर है ये यहाँ पर ऑटोमेटिक ही आ जाएगी। ओके करेंगे और उसके बाद में जो सेकंड प्रोडक्ट है इनवॉइस का वो मदरबोर्ड है और क्वांटिटी इसकी चार है। अब ये भी स्टॉक नेगेटिव में दिखाएगा और अब इसकी अगर हम टैक्सेबल वैल्यू यहाँ पर डालें, इसकी जो टैक्सेबल वैल्यू है वो पैंतीस सौ अस्सी रुपये और छत्तीस पैसे है। तो पैंतीस सौ अस्सी रुपये और छत्तीस पैसे एंटर प्रेस करेंगे तो अब यहाँ पर देख रहे हो इसकी जो वैल्यू आ रही है फाइनल वो सोलह हज़ार चालीस रुपये है। अब चालीस रुपये और दो पैसे ऊपर दिखा रहा है तो आप इसको यही राउंड फिगर कर सकते हो। भी हम इसको जीरो दो पैसा को यहाँ पे हटा देंगे, फाइनल पूरी जो नेट अमाउंट है वो यहाँ पर रख देंगे। अब इससे होगा क्या, आपकी जो फाइनल अमाउंट है वो तीस हज़ार दो सौ रुपये ये क्रिएट हो जाएगी, फाइनल अमाउंट है। और ये जो हमारी इनवॉइस की जो अमाउंट है तीस हज़ार दो सौ ये आपके Manual Sale Invoice के साथ है जो मैच कर जाएगी। तो हमें ये बेनिफिट होता है कि अगर हम आइटम वाइज को यहाँ से सेलेक्ट करेंगे तो अब आइटम वाइज सेलेक्ट करने में अब आप यहाँ देख रहे हो इसकी टोटल टैक्स की समरी यहाँ पर क्रिएट हो गई है। टैक्सेबल वैल्यू अठारह परसेंट वाले प्रोडक्ट की ये है और बारह परसेंट वाले प्रोडक्ट की ये है। तो अगर हम इसी इनवॉइस को अगर यहाँ से अगर हम कर दें मल्टी रेट, तो जैसे आप मल्टी रेट आपने किया है तो मल्टी रेट करने के बाद यहाँ पर आपका जो रेट है वो टैक्सेबल ही रहेगा। अब यहाँ पर आप देख रहे हो इसकी जो टैक्स की अमाउंट है वो यहाँ से गायब हो चुकी है। अब आपको जो टैक्स की सी जी एस टी टैक्स और एस जी एस टी टैक्स आपको मैनुअल यहाँ से बताना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम इनकी एक बार चौदह हज़ार तीन सौ इक्कीस रुपये और तिरालीस पैसे, यहाँ पर जो अब वैल्यू आएगी वो जिससे हम इंटर प्रेस करेंगे अब कुछ नहीं आएगा। अब वो जो पहले विंडो आ रही थी अब वो विंडो यहाँ पर अब नहीं आएगी। तो चौदह हज़ार तीन सौ इक्कीस रुपये और फोर थ्री पैसे, ठीक है। अब हमें टैक्स लगाने के लिए हम टैब बटन का यूज़ करेंगे और इस बिल सन्ड्री में आ जाएंगे। यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे सी जी एस टी को। तो सी जी एस टी अब आपके पास दो टाइप के प्रोडक्ट हैं, जी एस टी अठारह परसेंट का और बारह परसेंट का। तो आप मान लीजिए हमने पहले छः परसेंट वाला टैक्स हमें यूज़ करना है, तो जैसे आपने सी जी एस टी सेलेक्ट किया तो उसके बाद में एस जी एस टी ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके बाद में फिर आपको सी जी एस टी सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको नौ परसेंट दोगे तो अब आपकी एस जी टी टैक्स भी नौ परसेंट यहाँ पर हो जाएगा। तो इस तरीके से बाद में आपकी फाइनली जो अमाउंट है वो तीस हज़ार दो सौ रुपये की बनेगी। अब इसमें एक पैसा आपका एक्स्ट्रा आ गया है तो आप इसको राउंड फिगर भी कर सकते हो। तो हमें यहाँ पे राउंड ऑफ करना है। अब राउंड ऑफ के लिए भी आपके पास दो ऑप्शन पूछे जाएंगे, प्लस का या माइनस का, यानी कि आपको पैसा कम करना है या फिर ऐड करना है। अब माइनस कर, कम करना है पैसा तो हमें माइनस वाले इस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे।
तो अब पॉइंट जीरो वन जैसे हम करेंगे तो ये तीस हज़ार दो सौ रुपये इस इनवॉइस की फाइनली अमाउंट तैयार हो जाएगी। तो आप देख रहे हो यहाँ पे दोनों में डिफरेंस यही है भी जो आइटम वाइज है उसके अंदर हमें यहाँ पे मैनुअल रूप से कोई सीजीएसटी टैक्स चार्ज करने की जरूरत नहीं है। मल्टी रेट में आपको यहाँ पर टैक्स है जो अलग अलग लगाने पड़ेंगे। जैसे आप लगाते जाओगे उसके बाद में इसकी यहाँ पर जो समरी है वो तैयार हो जाएगी। और इस वाउचर को हम करेंगे सेव। अब एक बार फिर से वापस ये जीएसटी नंबर की वार्निंग दे रहा है, कोई बात नहीं। न्यू रेफरेंस को सिलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पे B T C zero one जो रेफरेंस नंबर है वो रेफरेंस नंबर आपका जो वाउचर नंबर होता है वही रेफरेंस नंबर होता है। अमाउंट ये रहेगी। अब यहाँ पर डेबिट अमाउंट है और इसकी ड्यू डेट। अब ड्यू डेट का मतलब भी अगर आपका जो इनवॉइस की डेट है वो 21 जून 2021 का है और आप इसकी ड्यू डेट का मतलब आपको इस इनवॉइस को कितने दिनों तक उधार यानी कि क्रेडिट आप दे रहे हो इनवॉइस को, तो आप यहाँ पे ड्यू डेट भी दे सकते हो। मान लीजिए आपने 25 तारीख तक इसको उधार सामान दिया है तो यहाँ पर आप 25 छः की तारीख भी यहाँ पर लगा सकते हो। अब यानी कि अगर 25 छः तारीख के बाद में अगर कोई पेमेंट देता है तो इस पर इंटरेस्ट है जो लागू होगा। ओके करेंगे और उसके बाद में हमें ये प्रिंट के लिए पूछेगा। अगर आप इस इनवॉइस को प्रिंट करना चाहते हो तो आप प्रिंट करके भी देख सकते हैं। हम इसको प्रीव्यू देखेंगे, यस करेंगे और उसके बाद में इसका प्रीव्यू हम चेक कर लेंगे। अब उसके बाद कुछ कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग हमें यहाँ पर करनी पड़ती है, जो हमारा कुछ टर्म एंड कंडीशन होती है, इसको हम यहाँ से मॉडिफाई कर सकते हैं। तो लेकिन हम एक बार इसको प्रीव्यू देखने के लिए इसको सीधा सेव कर देंगे। तो इस तरीके से ये आपका प्रीव्यू हो जाएगा। आप इसको थोड़ा जूम कर देख करके भी देख सकते हो। जैसे कि भावना ट्रेडिंग कंपनी है, इनवॉइस नंबर आपका यहाँ पर आ गया, डेट यहाँ पर आ गई है और उसके बाद में आपका जो कस्टमर है बिल टू एस एस ट्रेडर्स, इसका shop number, address, GST number वगैरह और इसका जो स्टॉक आइटम की डिटेल्स वगैरह जो है वो सारी यहाँ पर आ जाएगी। और उसके बाद में इसका जो टैक्स इनवॉइस की जो डिटेल वगैरह वो सारी यहाँ आपको बिल्कुल एंड में दिखाई देगी इस तरीके से। और ये तीस हज़ार दो सौ रुपये का आपका फाइनली इनवॉइस तैयार हो जाएगा बिजी अकाउंटिंग software से। तो दोस्तों अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो, नॉलेजेबल लगी हो, वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो प्लीज़ एक वीडियो को लाइक दे के जरूर जाना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ।